हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है विकास 318 तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप कायन मास्टर की हेल्प से अपनी वीडियो के अंदर ट्रांजिशन एफेक्ट कैसे लगा सकते हैं या फिर आपके चैनल को लाइक सब्सक्राइब यह सब करते हैं तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो इसे प्लीज सब्सक्राइब करें और नौटिफिकेशन बेल को भी ओन कर लें ताकि आपको मेरे आने वाले नए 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 वीडियो की के उपर इसमें आपको सबसे पहले अपने फॉन में काइन मास्टर की जो एप्लिकेशन है उसके अंदर जाना है आपको ओपन कर लेना है उसे यह इस तरीके से खुल जाएगे आपके फॉन के इंदर उसके बाद आपको यह प्लस वाला आइकन दिखाई दे रहा हुग इसक 16-9 स्लेक्ट कर लेता हूँ उसके बाद आपके सामने यह स्क्रीन आ जाएगी इसमें आपको यह मीडिया का ओप्शन यहाँ पर राइट में दिखाई दे रहा होगा इस मीडिया वाले ओप्शन पर क्लिक करके आपको जो भी वीडियो जिसमें भी आप ट्रांजिशन इफे लिए है अपनी ठीक है अब यह एक सिंगल वीडियो है तो इसमें हम ट्रांजिशन इफेक्ट कैसे लगाएंगे जैसे आपको माल लो यहाँ पर नो सेकेंड पर दस्वें सेकंड पर आपको यहाँ पर रखना है और इस वीडियो के उपर एक बार क्लिक कर देना है तो इस से इसके सारे function यहाँ पर highlight हो जाएंगे उसके बाद आपको यह केंच का निशान सबसे पहला दिखाई दे रहा होगा इसके उपर आपको क्लिक करना हिए यहां से आपको split at play head करना है split करते ही ये दो हिस्सों में बट गई आप बाहर क्लिक करके देख सकते हैं ये वीडियो दो हिस्सों में हो गई और यहाँ पे बीच में इनके एक plus का sign आ गया आपको इस plus वाले sign पे click कर देना है इस पे आप जैसे ही click करेंगे तो आप देख सकते हैं आप ए transition effect की window यहाँ पे खुल चुकी है जिसमें आपको काफी सारे effects दिये हों हैं जैसे यह travel and activity है text transition है sentimental है presentation है कोई presentation बना रहे हैं तो उसके लिए यहाँ पे effect हैं जैसे मैं इसमें split करके दिखा देता हूं आपको यह देखो इस तरीके से effect आएगा cover वाले में इस तरीके से आएगा spin वाले में यह इस तरीके से आएगी वीडियो ठीक है घूम के strip wipe है इस तरीके से यह effect है ठीक है उसके बाद powerful है picture in picture है ठीक्चर इंफन transition है classical transition है जिसमें zoom out होगा इस तरीके से ठीक है फेड थू करना चाहें तो हम फेड थू कर सकते हैं इस तरीके से होगा cross fade करना चाहें तो इस तरीके से हो जाएगा और यहां पर सबसे उपर none है ठीक है नन से वह effect हट दाएंगे जो भी आपने लगाया होंगे इसमें अगर आपको पसंद नहीं आते तो आप none पर क्लिक करके जैसी आपकी वीडियो थी वैसी हो जाएग उसके बाद अगर आप य नीचे यह get more का जो option है इसके उपर क्लिक करना है तो आप देख सकते हैं यहां से इनकी library खुल जाती है जिसमें 3D action एक्शन पर क्लिक करेंगे तो यह action वाले खुल जाएंगे analog color cross graphic इस तरीके से काफी सारी category यहां पर दे रखी है तो आपको इन में से जो भी अच्छा लगत है आप यहां से उस पर क्लिक करके download कर सकते हैं ठीक है तो उसके बाद यहां से cross कर देंगे तो यहां पर add हो जाएगा जो भी आप हमाँ से download करेंगे उसके बाद अगर आप यहां से कोई भी लगाना चाहते हैं जैसे 3D transition है इसमें आपको यह 3D flip पाला option है इस पर आप क्लिक करेंगे यह देख सकते हैं effect कुछ इस तरीके से लगेगा उसमें strips का है strips का इस तरीके से आएगा यह 3D zoom flip है यह इस तरीके से zoom होके आएगी यह काफी अच्छा लगता है देखने में चीक है तो इस तरीके से आप अपनी वीडियो के अंदर कहीं पे भी transition effect लगा सकते हैं और इसको ठीक है उसके बाद आपको दुबारा यह media वाले option में जाके दूसरी वीडियो को यहां पर upload कर देना है फिर से यहां पर plus का sign बन जाएगा उस plus के sign पर click करके आप transition effect लगा सकते हैं अब मान लिजी आपको यह पसंद नहीं आया तो आपको जो यह effect दिख रहा है इसके पर दुबारा click कर देना है और उसके बाद आपको यहां से none पर click कर देना है तो आप देख सकते हैं उसके बाद यहां पर done तो यहां से यह हट चुका है अब ठीक है तो यहां पर आप यह show नहीं हो रहा तो friends उमीद करता हूं आपको यह video अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपने सीख लिया होगा कि आप अपनी वीडियो के अंदर transaction effect कैसे लगा सकते हैं तो अगर आपको यह video अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो इसे like जरूर करें और जाद से जाद से शेयर करें थैंक यू